राजस्थान के प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक लोहारगल के सूर्यकुंड में सोमवार को भाद्रपद की सोमवती अमावस्या के अवसर पर लाखों श्रद्धालुओं ने पवित्र स्नान कर पुण्य अर्जित किया। साथ ही मालखेत बाबा की चौबीस कोसीय परिक्रमा का भी समापन हुआ। अरावली की सुरम्य वादियों में गोगा नवमी से शुरू हुई चौबीस कोसीय परिक्रमा में लाखों श्रद्धालुओं ने ठाकुर जी की पालकी के साथ पैदल चलकर विभिन्न धार्मिक स्थलों पर स्नान करते हुए चौबीस कोस की परिक्रमा पूरी की। शनिवार और रविवार को परिक्रमा से लौटे श्रद्धालुओं ने गोलियाना से लोहारगल तक सैकड़ों धर्मशालाओं और विश्राम स्थलों पर डेरा डाला। सोमवती अमावस्या की सुबह जैसे ही शुरू हुई, सूर्यकुंड पर स्नान के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। सोमवार को दिन भर में लाखों श्रद्धालुओं ने स्नान किया। गोलियाना से लोहारगल तक श्रद्धालुओं की लंबी कतारें लगी रही। खाक चौक से सूर्यकुंड तक रास्ते में भीड़ के कारण प्रशासन ने वन वे व्यवस्था लागू की थी। खाक चौक से सूर्यकुंड तक लगभग 200 मीटर के रास्ते में श्रद्धालुओं को एक घंटे से अधिक समय लग रहा था। स्नान के लिए महिलाओं और पुरुषों के लिए अलग अलग स्नान व्यवस्था की गई थी। पुलिस के जवान और महिला कांस्टेबल स्नान के बाद श्रद्धालुओं को ज़्यादा समय तक रुकने की अनुमति नहीं दे रहे थे। श्रद्धालुओं की गाड़ियों को गोलियाना में ही रोक दिया गया, जिससे तीन किलोमीटर के रास्ते में भीड़ के कारण यात्रियों को काफ़ी परेशानी हुई। पदयात्रियों ने रात भर भजनों और रंगारंग कार्यक्रमों का आनंद लिया। सोमवती अमावस्या के स्नान के बाद श्रद्धालुओं ने भगवान सूर्यदेव, वेंकटेश्वर बालाजी और अन्य मंदिरों में देवी देवताओं के दर्शन किए और मालखेत बाबा के दर्शन कर जयकारे लगाए। इस बार सोमवती अमावस्या होने के कारण परिक्रमा के पदयात्रियों के अलावा नज़दीक और दूरदराज से भी श्रद्धालुओं ने सूर्यकुंड में स्नान किया। गोलियाना से लोहारगल तक दो दर्जन से अधिक स्थानों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। शिवगोरा मंदिर, गणेश मंदिर, जाट धर्मशाला, सैनी धर्मशाला, विश्वकर्मा धर्मशाला, रामदेव मंदिर और बिड़ला धर्मशाला में भजन कीर्तन और रंगारंग कार्यक्रम हुए। वहीं लोहारगल में सूर्यकुंड के नज़दीक स्थित वेंकटेश पीठ पर महंत अश्विनी दास महाराज के सानिध्य में संत गोष्ठी का आयोजन किया गया। इस अवसर पर अमृतनाथ आश्रम फतेहपुर के विकासनाथ महाराज, महेशनाथ महाराज, रविनाथ महाराज, सुंदरनाथ महाराज और अन्य संतों ने सोमवती अमावस्या के स्नान के महत्व पर चर्चा की। अश्विनी दास महाराज ने संतों को शोर ओढ़ाकर सम्मानित किया। सोमवती अमावस्या पर श्रद्धालुओं की सेवा के लिए कई जगह निःशुल्क भंडारे लगाए गए। सोमवती अमावस्या पर गोलियाना से लोहारगल तक मेला लगा। मेले में पदयात्रियों, स्नान करने आए श्रद्धालुओं और स्कूली बच्चों ने भाग लिया। मेले में सैकड़ों दुकानें लगाई गई, जिनमें अधिकांश में खिलौने और बच्चों के आइटम्स बिक्री के लिए प्रदर्शित किए गए।
साथ ही लोहारगल की प्रसिद्ध केरी का अचार भी बड़ी मात्रा में बिका, जिससे अचार विक्रेता दुकानदारों की मेहनत सफल रही। मालखेत बाबा की चौबीस कोसी परिक्रमा के समापन और सोमवती अमावस्या के स्नान के दौरान कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए इस बार विशेष सुरक्षा व्यवस्था की गई। मेले में करीब 450 पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया। गोठड़ा थाना प्रभारी कमलेश चौधरी के अनुसार मेले की सुरक्षा के लिए एएसपी, डीएसपी, पुलिस निरीक्षक, उप निरीक्षक, सहायक उप निरीक्षक, हेड कांस्टेबल, पुलिस कांस्टेबल और महिला कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई गई है।